vastu shastra के अनुसार घर के साथ ही घर के मुख्य द्वार का साफ सुथरा भी होना जरूरी होता है। घर का मुख्य द्वार अगर गंदा हो तो इससे नकारात्मकता तेजी से घर के भीतर प्रवेश करती है। इसलिए सुबह उठकर सबसे पहले घर के मुख्य द्वार और दरवाजे की सफाई करें। इसके बाद मुख्य द्वार के दोनों तरफ पानी डालें। स्वास्तिक के चिन्ह को हिंदू धर्म में बहुत ही शुभ माना गया है। मान्यता है कि इसे घर के बाहर लगाने से घर पर सुख और समृद्धि आती है। रोजाना घर के मालिक या ज्येष्ठ पुत्र को घर के मुख्य द्वार के दोनों ओर सिंदूर से स्वास्तिक का चिन्ह बनाकर इसकी पूजा करनी चाहिए। इससे आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। भारतीय परंपराओं में खास मौक़ों पर घर के मुख्य द्वार पर रंगोली बनाई जाती है। खासकर दिवाली में रंगोली बनाने की परंपरा है। माना जाता है इससे माँ लक्ष्मी का आगमन घर पर होता है, लेकिन नियमित रूप से ऐसा करना चाहिए। आप आटे से घर के मुख्य द्वार के दोनों ओर छोटी सी रंगोली या माँ लक्ष्मी के चरण चिन्ह बना सकते हैं। प्रतिदिन घर पर पूजा पाठ करें। पूजा के बाद घर के मुख्य द्वार पर एक बर्तन में पानी और हल्दी मिलाकर मुख्य द्वार पर छिड़काव करें। ऐसा करने से घर पर समृद्धि आती है। नियमित रूप से घर के मुख्य द्वार पर सुबह और संध्या में एक घी का दीपक जरूर जलाएं। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और घर पर उनका वास होता है।